जॉइंट्स के लिगामेंट इंजरी के बाद क्या करें? दोस्तों, अगर आपको चोट लग गई है खेलते वक्त, या फिर आपका एक्सीडेंट हो गया, या आपका पैर फिसल गया, आपको अपने घुटने पे, कंधे पे, एंकल पे चोट लग गई है और आपको लगता है कि हो सकता है कि आपको लिगामेंट की इंजरी हो गई है, तो आखिर क्या करें? सबसे पहला ट्रीटमेंट है प्राइस। प्राइस का मतलब है P R I C E. P से प्रोटेक्शन, आर से रेस्ट, आई से आइस, सी से कंप्रेशन और ई से एलिवेशन। इसका मतलब ये दोस्तों कि जब भी आपको चोट लगती है, अगर उसमें एक्टिव ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा नहीं हो रही, मतलब बहुत बड़ा कोई घाव नहीं है जिसकी आपको पट्टी करानी पड़े, तो आप आइस पैक कीजिए। आइस पैक से आपके जोड़ की, घुटने के, शोल्डर के या एंकल का जो लिगामेंट है उसकी जो सूजन है, जो जॉइंट के अंदर सूजन आई है, वो धीरे धीरे कम होगी। दूसरा, आप दो से तीन दिन तक रेस्ट कर सकते हैं। ट्राई कीजिए कि कोई कंप्रेशन बैंडेज बांध सकते हैं आप, क्रैप बैंडेज बांध सकते हैं या किसी तरह का सपोर्ट दे सकते हैं अगर आप फील्ड में हैं। पर इस चीज़ को ऐसे ही ट्रीट ना करें, इसको इतना इग्नोर ना कीजिए। अगर आपको लगता है कि आपकी प्रॉब्लम्स ठीक नहीं हो रही है तो आप डॉक्टर से मिलिए। डॉक्टर आपके नी जॉइंट को या शोल्डर या एंकल जॉइंट को फिजिकली एग्जामिन करके पता लगाने की कोशिश करेंगे कि आखिर उसमें कौन से लिगामेंट की इंजरी है। हो सकता है कि वो एक्सरे या एमआरआई जैसे कुछ टेस्ट आपको लिख के दे, जिससे आपको मालूम पड़ेगा कि आपको कौन से लिगामेंट की इंजरी है। मोस्टली जितने भी लिगामेंट की इंजरी होती है उसके अंदर नी या शोल्डर या एंकल को कुछ दिनों के लिए इमोबिलाइज कर दिया जाता है, पर वो बहुत लंबे समय तक आप उसको इमोबिलाइज या brace या प्लास्टर के अंदर मत रखिए। अगर आपके बोन में कोई फ्रैक्चर नहीं है, अगर आपकी हड्डी नहीं टूटी है, या फिर कुछ ऐसे लिगामेंट जिनको हील करना ज़रूरी होता है इमोबिलाइजेशन से, जैसे कि एमसीएल और LCL, medial collateral ligament और lateral lateral collateral ligament injury, अगर आपको इस तरह की कोई भी इंजरीज नहीं है तो बहुत ज़्यादा घुटने या शोल्डर या एंकल को जाम करने से, उनको इमोबिलाइज करने से वो पर्टिकुलर जॉइंट जाम हो जाते हैं और उसमें मूवमेंट लगभग ख़त्म हो जाता है। तो बहुत ज़रूरी है कि आप अपने नी शोल्डर की मोबिलिटी मेंटेन करें, आप रेगुलर धीरे धीरे एक्सरसाइजेस करें और किसी भी मेजर लिगामेंट की चोट अगर आपके एमआरआई में दिख रही है तो उसका अप्रोप्रिएट इलाज कराएं। तो अगर आपको लगता है कि इसी तरह का किसी लिगामेंट की इंजरी आपके एमआरआई रिपोर्ट में आई है तो आप अपनी एमआरआई रिपोर्ट हमें भेज सकते हैं और हम बताएंगे कि आपके पर्टिकुलर लिगामेंट के लिए बेस्ट ट्रीटमेंट क्या है, उसके सबसे जल्दी और अच्छी तरीके से रिकवरी हम कैसे करा सकते हैं, कैसे हम आपको ऑपरेशन कैसे हम आपको ऑपरेशन से बचा सकते हैं और अगर ऑपरेशन करना भी पड़ा तो सबसे अच्छा ऑपरेशन क्या होना चाहिए।